हेलो एवरीवन, आज डेट है 8 February 2022 और indian express newspaper analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम indian express newspaper की इंपॉर्टेंट news को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel Volcano IAS Academy का लिंक दिया हुआ है। आप Telegram channel Volcano IAS Academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PSC and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि वेमनार लेक को आपको जाकर के सबसे पहले मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को comment बॉक्स में टाइप करना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले indian express newspaper के फ्रंट पेज पर अगर हम इंपॉर्टेंट news को डिस्कस करें तो जेएनयू यूनिवर्सिटी से रिलेटेड है। जेएनयू यूनिवर्सिटी की जो वाइस चांसलर, नई वाइस चांसलर को अपॉइंट किया गया है और उनका नेम है संती श्री धुलीपुडी पंडित। ये नेम आपको ध्यान में रखना है। 5 इयर्स के लिए इनका जो टर्म है वो रहेगा। ये जेएनयू यूनिवर्सिटी की फर्स्ट वीमेन है, इस इंस्टीट्यूशन की हेड है जो फर्स्ट वीमेन बनी है। ये नेम जो है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट news अगर हम डिस्कस करें तो डीलिमिटेशन कमीशन को लेकर के है। आप सभी को पता है कि 5 अगस्त 2019 को जम्मू एंड कश्मीर जो स्टेट है उसका बाइफर्केशन होता है और 2 यूटीज़ में इसको चेंज कर दिया जाता है। 2 UTs Jammu and Kashmir and Ladakh UT। अब यहाँ पर लास्ट ईयर रंजना देसाई की अध्यक्षता में एक डिलिमिटेशन कमीशन बनाया जाता है जिसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। इसके अलावा स्टेट इलेक्शन कमिश्नर भी इस डिलिमिटेशन कमीशन के मेंबर होते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये बताया गया है कि यहाँ ये जो आर्टिकल है, एक सेकेंड, ये जो आर्टिकल है इसमें ये बताया गया है कि अभी जो डिलिमिटेशन कमीशन है इसने अपने जो ड्राफ्ट रखा था उसको लेकर के जो 3 एनसी पार्टी के मेंबर, 3 एनसी पार्टी के एमपी और 2 बीजेपी पार्टी के जो एमपी हैं उनको लेकर के कमीशन बनाया गया कि आप ये जो ड्राफ्ट रख के उसमें आप ओवरव्यू करोगे कि किस तरीके से यहाँ पर जो वर्क किया गया है वो सही है या नहीं है, मतलब उसका एक तरीके से ओवरव्यू करने का आप काम करोगे। तो एनसी पार्टी के जो एमपी हैं उन्होंने कंसर्न क्रिएट किया है कि जब जो आप ये अलग अलग जो सीट्स हैं, लोकसभा सीट हैं, उनको जो आप मर्ज करने का प्लानिंग कर रहे हो वो गलत है कि यहाँ पर आप उसको एसटी मेजोरिटी में डिक्लेयर कर रहे हो, लेकिन यहाँ पर जो कुछ अदर माइनॉरिटीज़ हैं उन माइनॉरिटीज़ के ऊपर आपने फोकस नहीं किया है। कश्मीर वाले रीजन में जो आप इस तरीके से मर्ज कर रहे हो वो एक तरीके से वहाँ पर रहने वाली जो पॉपुलेशन है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा कन्फ्लिक्ट क्रिएट करेगा। Next important news page number 9 पर यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट news है वो रिलेटेड है कर्नाटका स्टेट को लेकर के। आप सभी को पता है कि कर्नाटका स्टेट में अभी प्रेजेंट टाइम में एक डिस्कशन चल रहा है कि जो वहाँ की प्री यूनिवर्सिटी की जो ड्रेस कोड है उसमें हिजाब को कैरी ना किया जाए, क्योंकि वहाँ के जो एजुकेशन एक्ट है उसके अकॉर्डिंग नहीं है। उसमें ये बोला गया है कि जो भी आपकी यूनिफॉर्म डिसाइड की जाएगी, आप उसी को कैरी करोगी। अब यहाँ पर इस हिजाब बैन को लेकर के हाई कोर्ट में आज हियरिंग होगी। हालांकि अभी हमने देखा कि जो वहाँ की गवर्नमेंट है उन्होंने भी इसी तरीके के इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि जो भी यूनिफॉर्म कोड है उसी को सभी को फॉलो किया जाना चाहिए। इसको लेकर के आज हम एडिटोरियल में डिस्कस करेंगे, explained पेज जो है उसमें भी इसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट news यहाँ पर केरला गवर्नमेंट को लेकर के है। आप सभी को पता है केरला गवर्नमेंट जो है वहाँ के लोकायुक्त की जो पावर है उनमें अमेंड करने की कोशिश कर रही है कि जो ऑर्डिनेंस पास किया गया था लोकायुक्त पोस्ट के लिए उस ऑर्डिनेंस में कुछ अमेंडमेंट किए जाएं। 1999 में केरला लोकायुक्त एक्ट बनता है और उसके थ्रू जो लोकायुक्त पोस्ट है वो क्रिएट की जाती है। हालांकि सेंट्रल लेवल पर इस एक्ट को पास किया गया था 2012-13 में और उसके बाद में स्टेट्स में और सेंटर में ये पावर क्रिएट करने की कोशिश की गई थी कि सेंटर में लोकपाल एक पोस्ट हो और स्टेट्स में भी अपने यहाँ पर करप्शन को कर्ब करने के लिए लोकायुक्त पोस्ट हो। लेकिन कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जिसमें बहुत पहले से इस तरीके की पोस्ट क्रिएट कर दी गई थी। ओके, तो आपका क्वेश्चन ये है, आपको सबसे पहले ये बताना है कि कौन सा स्टेट जहाँ सबसे पहले इस तरीके का एक्ट पास हुआ था और कौन सा स्टेट जहाँ सबसे पहले इस तरीके की पोस्ट क्रिएट की गई थी। अब यहाँ पर कुछ इशू है, केरला गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस पास करवाना चाहती थी कि जो वहाँ के आरिफ मोहम्मद खान जो गवर्नर हैं वो एक ऑर्डिनेंस पास करें ताकि अमेंडमेंट किया जा सके, जो भी पावर है लोकायुक्त एक्ट में जो भी कुछ चीज़ें हैं उनमें कुछ अमेंडमेंट किया जा सके। अब यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि अमेंडमेंट सबसे पहले जो डिस्कस किया जाएगा वो ये जो एक्ट है उसके सेक्शन 14 में यहाँ पर अमेंड करने की बात की जा रही है। अमेंड के थ्रू क्या होगा, पहले क्या होता था कि अगर कोई पब्लिक सर्वेंट उसके खिलाफ में लोकायुक्त जो है अगर डायरेक्शन देता है तो उसको अपनी जो सीट है, अपनी जो ऑफिस है वो वेकेट करनी होती थी। अब ये जो अमेंडमेंट्स हैं इसके थ्रू ये कर दिया जाएगा कि लोकायुक्त अगर इस तरीके की कोई रिकमेंडेशन देता है तो उसको मानना या ना मानना जो है वो गवर्नमेंट के पास में पावर होगी। गवर्नमेंट जो है वो अपने आप को एक तरीके से पावरफुल इसमें क्रिएट करेगी। दूसरी अगर हम बात करें तो यहाँ पर पहले क्या होता था कि जो भी लोकायुक्त जो बनाया जाएगा उसके लेकर के भी कुछ रिकमेंडेशन थी, कुछ बेसिक फीचर्स थे। अब उसमें भी डाइल्यूट करने की बात की गई है कि कोई भी जो जज रह चुका हो उसको आप अपॉइंट कर सकते हो लोकायुक्त पोस्ट के रूप में। तो ये कुछ डाइल्यूशन करने की बात की जा रही है। यहाँ पर गवर्नमेंट का ये बोलना है कि प्रेजेंट टाइम में जो एग्जिस्टिंग एक्ट जो है वो नेचुरल जस्टिस को डिनाई करता है, यहाँ पर अपील के लिए कोई भी प्रोविज़न नहीं है। इसके अलावा अगर हम बात करें, there have been two high court verdicts which said the Lokayukta has only recommendatory jurisdiction and not mandatory one. There was legal advice that section 14 of the Lokayukta Act is against Article 163 and 164 of the Constitution. The Lokayukta infringes upon the rights of the cabinet, said the government. Government ने बोला है कि हाई कोर्ट भी दो अपने इस तरीके के ऑर्डर में पास कर चुका है कि जो भी इसकी रिकमेंडेशन है वो एक तरीके से आप वो बाध्यकारी नहीं है, मैंडेटरी नहीं है, आप उसको मानो या ना मानो। और जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 163 एंड 164 है उसके अगेंस्ट है लोकायुक्त की पावर। तो इसी के बेसिस पर जो यहाँ पर चेंजेस हैं उनको करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट news की अगर हम बात करें तो पेज नंबर 10 पर है next important news editorial page पर। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो कर्नाटका गवर्नमेंट को लेकर के ही है। इस आर्टिकल में सबसे पहले ये बताया गया है कि हिजाब को लेकर के वहाँ की जो कॉलेजेस हैं, जूनियर कॉलेजेस हैं, वहाँ पर कुछ इशू चल रहा था। उसके बाद में सबसे बड़ा इशू तब क्रिएट होता है जब वहाँ की गवर्नमेंट भी ये स्टेटमेंट देती है कि जो स्टूडेंट्स हैं उनको यूनिफॉर्म कोड को फॉलो किया जाना चाहिए और कर्नाटका एजुकेशन एक्ट 1983 की यहाँ पर बात की जाती है। यहाँ पर अगर हम डिस्कस करें तो ये जो आर्टिकल है, इस आर्टिकल में सबसे क्लियरली ये बात बोली गई है कि इस तरीके की जो आप डबल स्टैंडर्ड अगर गवर्नमेंट मेंटेन करेगी तो जो भी हम जिन भी पॉइंट्स को इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं ग्राउंड लेवल पर, उनको हम बेसिक लेवल पर इम्प्लीमेंट कभी भी नहीं कर पाएंगे। कारण क्या है, एक तरफ तो आप बोलते हो कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, दूसरी तरफ आप बोलते हो कि अब माइनॉरिटीज़ के जो भी वहाँ पर कुछ भी जो भी डबल स्टैंडर्ड है उनको हम क्या करेंगे, सबको क्लियर करेंगे, यूनिफॉर्म सिविल कोड लेकर के आएंगे, ट्रिपल तलाक जो है उसको हम सॉल्व करेंगे। एक तरफ तो आप बात करते हो कि वहाँ पर जो भी प्रॉब्लम्स हैं उन सभी को हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, उनको मेन स्ट्रीम में लेकर के आएंगे। आप सभी को पता है कि अगर हम मुस्लिम कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं या मुस्लिम कम्युनिटी को एक बार अगर हम व्यू करें तो वहाँ पर एजुकेशन का और इकोनॉमिक क्राइसिस वैसे ही बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। ओके, जब हमारे इंडिया की अगर हम कास्ट बेसिस पर या रिलीजन बेसिस पर एक तरीके से ओवरव्यू करें तो इकोनॉमिक जो है वो काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर डबल स्टैंडर्ड देखने को मिलते हैं। अगर आप इस तरीके की स्टैंडर्ड क्रिएट करोगे तो उन सोसाइटी की वो गर्ल्स जो एजुकेशन में आगे जाना चाहती हैं उनके लिए कन्फ्लिक्ट क्रिएट होगा, उनके लिए आप एक हर्डल्स क्रिएट करोगे, क्योंकि उनकी जो रिलीजन है उनकी रिचुअल्स को फॉलो करना उनके लिए ज़रूरी है। इससे क्या होगा कि उन गर्ल्स को स्कूल आने से रोका जा सकता है। अगर गवर्नमेंट उनको सपोर्ट करने के साथ में जो भी काम करे तो इससे क्या होगा कि वो जो गर्ल्स हैं, मान लो वो पहले गर्ल्स 12th तक स्टैंडर्ड तक अपनी एजुकेशन कंप्लीट कर पा रही है, अगर इस कॉलेजेस इसके साथ में जो गवर्नमेंट है वो सपोर्टिव नेचर क्रिएट करेंगी, सपोर्टिव एनवायरनमेंट क्रिएट करेंगी, तो वो गर्ल्स हो सकता है कि हमारा जो एडमिनिस्ट्रेशन है, हमारी जो गवर्नमेंट है, हमारी जो सोसाइटी है, उनके लिए काफ़ी वैल्यूएबल जो पोजीशन है वो अपनी क्रिएट कर सके। तो इसके लिए गवर्नमेंट को क्या करना है कि उनके जो राइट्स हैं उनको सिक्योर करने हैं। आप क्या कर रहे हो, आप एक एक्ट की बात रख रहे हो, लेकिन आप हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके कन्फ्लिक्ट क्रिएट कर रहे हो। कॉन्स्टिट्यूशन का जो बेसिक फाउंडेशन है फंडामेंटल राइट्स, उनको वायलेट करने की आप बात कर रहे हो।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट news है, यहाँ पर जो आर्टिकल है वो अशोक खेमका, जो एक हरियाणा कैडर के एक आईएएस ऑफिसर हैं और काफ़ी ज़्यादा news में भी रहे थे कुछ समय पहले कि उनका बहुत कम टाइम में ही इनके बहुत ज़्यादा ट्रांसफ़र इनको देखने के मिले थे। मतलब 21 साल की इनकी जो प्रोविज़न रहा, 21 साल का जो उनका ड्यूटी पीरियड रहा, उसमें इनको ऐसा बोला जाता है कि लगभग इन्होंने 42 टाइम्स जो है अपना एक तरीके से चेंज किया, मतलब इनका ट्रांसफ़र इतनी ज़्यादा टाइम हुआ, मतलब हर 6 मंथ्स में उनका ट्रांसफ़र इनको देखने को मिला। तो यहाँ पर अशोक खेमका जी ने एक आर्टिकल लिखा है उन्होंने सेंटर स्टेट रिलेशन को लेकर के। अशोक खेमका जी एक इम्पोर्टेंट बात बोलते हैं कि अभी हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो कुछ प्रोविजन में चेंज करना चाहती है कि हमारे जो कैडर रूल्स हैं उनमें चेंज किए जाए, उनका जो रूल नंबर 6 है उसमें चेंज किए जाए। लेकिन यहाँ पर जो राइटर हैं उनका ये बोलना है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिन्होंने हमारी ऑल इंडिया सर्विसेज का एक तरीके से फाउंडेशन रखा था, वो ये चाहते थे कि हमारी ये ऑल इंडिया सर्विसेज जो है वो एक तरीके से कोऑपरेशन क्रिएट करे सेंटर और स्टेट के बीच में। आप डाइल्यूट करना चाहते हो, सेंटर को मोर पावरफुल बनाना चाह रहे हो, मतलब स्टेट गवर्नमेंट जो ऑफिसर है उनकी जो पावर्स हैं उनको आप निगलेक्ट कर रहे हो। फिर आप कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की अगर बात करते हो या फिर सपोर्टिव नेचर की बात करते हो या फिर मोर इन्फ्लुएंस स्टेट पावर की बात करते हो, तो उनके अकॉर्डिंग आप वर्क नहीं कर रहे हो, आप सिर्फ बातें कर रहे हो। आप बता रहे हो कि नहीं हम ऐसे कर देंगे, ऐसे कर देंगे, और जब बात आती है पावर की तो आप मोर पावरफुल बनाने की कोशिश करते हो सेंट्रल गवर्नमेंट को। फिर मतलब क्या है, फिर कोऑपरेटिव फेडरलिज्म आएगा कैसे, स्टेट अपने आप को इंडिपेंडेंट अथॉरिटी के रूप में वर्क करने कैसे प्रेफर करेंगे, उनको कैसे लगेगा कि उनकी जो पावर्स हैं उनमें एनक्रोच नहीं किया जा रहा है, क्यों स्टेट प्रोटेस्ट करना बंद नहीं करेंगे। ऐसा नहीं है कि हर इशू आप क्रिएट होगा और उसके खिलाफ में स्टेट जो है वो हर इशू को लेकर के। यहाँ पर अगर हमने देखा ये इंटर स्टेट जो कैडर सर्विसेज है इनमें हर स्टेट ने अपनी तरफ से यहाँ पर कन्फ्लिक्ट अपने इशू को रेज करने की कोशिश की है। तो इशू है, ये जो भी चेंजेस हैं उनको लेकर के आपको कोशिश की जानी चाहिए कि जो भी अमेंडमेंट लाने की हम कोशिश कर रहे हैं उसमें सरदार पटेल जी का जो विजन था all India services as a unifying link between the centre and the state, not only could it allow distrust और to fester in center state relations, it would also result in the functional depreciation of the IAS in the states. It is important for the state to be reassured that they are in control of their administration and for the service to not lose its relevance. Okay, next important news. Next important news है पेज नंबर 12 पर। यहाँ पर जो आर्टिकल है, यहाँ देखो, सुप्रीम कोर्ट ने त्रिपुरा पुलिस को बोला है कि आप जो भी ये लोगों को हैरेस करना का वर्क कर रहे हैं ये आप मत कीजिए। Notice over social media post on alleged communal violence, ये जो इशू है जिनके बेसिस पर आप सोशल मीडिया को एक तरीके से मतलब उसको रिव्यू करने की कोशिश कर रहे हो और उसके बेसिस पर आप लोगों को हैरेस कर रहे हो कि आपके इस पोस्ट की वजह से ये परेशानी हुई, ये हुई, इसकी वजह से आप हैरेस करना बंद कीजिए, नहीं तो आपके जो भी होम सेक्रेटरी हैं उन सभी को हम यहाँ पर बुलाएंगे और उनसे आंसर क्वेश्चन आंसर पूछे जाएंगे कि इस तरीके से वर्क क्यों किया जा रहा है। दिल्ली हाई कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को 2 वीक का टाइम दिया है कि आप मैरिटल रेप को लेकर के अपने जो भी क्लियर स्टैंडर्ड हैं उनको लेकर के आइए। आप बताइए कि आप क्या सोचते हैं, जो मैरिटल रेप है क्या वो इंडियन सोसाइटी के चेंज को इस चीज़ में चेंज करने की ज़रूरत है? क्या हमारे जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उसी के अकॉर्डिंग हम इसको डील करना चाहिए या कुछ नई चीज़ें, नई एक्ट जो हैं उनको लेकर के इंसर्ट किए जाने चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट news है पेज नंबर 16 पर। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो एक्सप्लेन पेज पर है। सबसे पहले तो वही कर्नाटका ऑर्डर की यहाँ पर बात की गई है कि यूनिफॉर्म को लेकर के क्या कहता है। तो यहाँ पर जो आर्टिकल है वो उसकी में बात की गई है एजुकेशन एक्ट की। एजुकेशन एक्ट ये बोलता है कि आपकी जो भी यूनिफॉर्म डिसाइड की जाएगी उसके बेसिस पर आपको वर्क करना है, उसी को आपको पहनना है और उसी को आपको ध्यान में रखना है। लेकिन रेफरेंस यहाँ पर ये दिया जाता है कि गवर्नमेंट जो है वो क्लोज 7 सब क्लोज 2 सब क्लोज जी जो है कर्नाटका एजुकेशन एक्ट का, उसमें बोला गया है कि आपका जो ड्रेस कोड है वो इक्वलिटी और unity pre university college campus में इक्वलिटी और यूनिटी को मेंटेन करेगा। और आप हिजाब बैन करने की बात कर रहे हो तो फिर इक्वलिटी और जो आप इक्वलिटी मेंटेन करने की और यूनिटी मेंटेन करने की बात कर रहे हो वो तो आप कर ही नहीं पा रहे हो। दूसरा ये बोला गया है कि कॉन्स्टिट्यूशन का आप रिस्पेक्ट करोगे, जो भी हमारे इंस्टीट्यूशन में आइडियल्स हैं, नेशनल फ्लैग, नेशनल एंथम, उन सभी की आप रिस्पेक्ट करोगे। तो कॉन्स्टिट्यूशन की तो आप रिस्पेक्ट ही नहीं कर रहे हो। कॉन्स्टिट्यूशन में तो आर्टिकल 25 में बोला जाता है कि रिलीजन की जो भी आपकी प्रैक्टिसेस हैं उनको आप फॉलो कर सकते हो। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग जो हमारी मिनिस्ट्री है उसको लेकर के है। अभी कुछ समय पहले मलयालम लैंग्वेज news चैनल जिसको Media One, informed Media One, a Malayalam language news channel through an order कि आपका जो ब्रॉडकास्टिंग जो लाइसेंस है उसको कैंसिल कर दिया गया है। होम मिनिस्ट्री ने ऑर्डर दिया और ये बोला, citing a home ministry order that has denied security clearance to the channel, कि आपने कुछ ऐसे सिक्योरिटी को लेकर के कुछ क्लियरेंस के अकॉर्डिंग वर्क नहीं किया इसलिए आपका बैन किया जाता है। Following an appeal by channel owner Madhyamam Broadcasting Limited which is backed by Jamaat e Islami, the Kerala High Court granted a stay allowing the channel to continue functioning. High Court ने बोला कि आप कंटिन्यू कर सकते हो। हाई कोर्ट ने ये भी बोला अपने ऑर्डर को रिजर्व रखा है जिसको वो मंडे को प्रोनाउंस करेगी, बताएगी कि क्या उसका रिजल्ट है, लेकिन रेगुलर करने के लिए बोला गया है। अब इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री जो है वो कौन कौन से कंटेंट को, किस किस सेक्टर में कंटेंट को रेगुलेट कर सकती है, तो यहाँ पर बताया गया है कि पिछले साल तक अगर हम बात करें तो जो सिर्फ और सिर्फ रेगुलेट करने की पावर थी I&B ministry को, टीवी चैनल्स को, न्यूज़पेपर्स को, मैगजीन्स को, मूवीज़ को, इन the theatres and TV on the radio barring the, यहाँ पर देखिए एक सेकेंड, बारिंग the internet. Okay, 25 February 2021 को एक नया एक्ट आता है, OTT act, और इसमें ये जो OTT platforms हैं जहाँ पर मतलब नेटफ्लिक्स, अमेजन प्राइम, हॉटस्टार, इन सभी को भी जो डिजिटल न्यूज़ प्लेटफॉर्म है इन सभी को भी रेगुलेटरी पावर जो है वो यहाँ पर एक्सटेंड कर दी गई। पहले जो है उनकी पावर कम थी, लेकिन पिछले साल आप सभी ने देखा कोविड के टाइम जो सारी चीज़ें हैं वो ऑनलाइन ट्रांसफॉर्म हो गई, तो यहाँ पर इनको रेगुलेट करने की भी पावर यहाँ पर दी गई है। अब यहाँ पर बताया गया है कि कैसी कैसी पावर उनके पास है, तो देखो तो ऑन पेपर अगर हम बात करें तो उनकी पावर जो है वो काफ़ी कम है, लेकिन वो अपनी पावर को काफ़ी ज़्यादा वाइडन कर लेते हैं। अगर हम बात करें तो for example central board of film certification जो है वो किसी भी फिल्म को सर्टिफिकेशन देने के लिए काम किया जाता है कि कौन सी फिल्म को थिएटर में चलाना है, नहीं चलाना है, जो भी उसकी रेटिंग है उसके अकॉर्डिंग दी जाती है कि किस एज के लिए, किस सेक्सुअल कंसेंट के लिए कौन कौन सी किस तरीके की सेंसिटिव मूवी है और किसके अकॉर्डिंग ये मूवी होनी चाहिए। तो यहाँ पर सेंसर बोर्ड देने के लिए काम किया जाता है। और जब ये टीवी चैनल पर आती है तो गवर्नमेंट जो है वो लास्ट ईयर ने क्या किया, three tier grievance redressal structure बना दिया व्यूअर्स के लिए, ताकि जो कंसर्न हो तो उनको वो रेज कर सकें। अगर एक व्यूअर को कोई अप्रोच करना है चैनल को लेकर के, तो सबसे पहले चैनल की जो सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी होती है इंडस्ट्री की, फाइनली जो I&B की जो मिनिस्ट्री होती है, पहले वो चैनल के पास जाएगा, फिर जो उनकी इंडस्ट्री है उनके पास, और फिर बाद में I&B industry. मतलब एक तरीके से जो I&B industry जो है उस चैनल को शो कोज नोटिस शो कर सकता है और उसके बाद में इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी के पास में चीज़ें भेजी जा सकती हैं। जैसे कि OTT platforms के लिए भी सेम इसी तरीके का सिमिलर स्ट्रक्चर है, मतलब I&B की जो पावर है वो इस तरीके से रेगुलेट किया जाता है। मिनिस्ट्री जो है वो कुछ ऑर्डर जो है वो टेम्परेली, मतलब मान लो पहले भी ऐसा कर चुकी है, जैसे कि यहाँ पर अगर हम देखें तो मीडिया वन 2 साल पहले अगर हम देखें तो 48 आवर्स के लिए उन्होंने कुछ चैनल्स को, जैसे कि एशिया नेट जो है उनको दिल्ली रियोट्स जो हुए थे उनको दिखाने के लिए उनको बैन कर दिया गया था। 2016 में NDTV को भी reporting के लिए पठानकोट टेरर अटैक को उन्होंने दिखा दिया था, तो उसको लेकर के भी उनको बैन कर दिया गया था। इसके अलावा जो मिनिस्ट्री है वो electronic media monitoring cell maintain करती है, जो चैनल्स में जो भी प्रोग्राम है, जो भी ऐड है, इन सभी में केबल टीवी नेटवर्क शेड्यूल 1994 के अकॉर्डिंग जो भी चीज़ों को रेगुलेट करती है। वायलेशन अगर होते हैं तो चैनल को उनका जो लाइसेंस है उनको कैंसिल किया जाता है। इसके अलावा जो भी और चीज़ें हैं उनके ऊपर बेसिक जो भी रिकमेंडेशन है, या फिर इसके अलावा किसी भी पब्लिकेशन को लेकर, एडवर्टाइजिंग को लेकर के गवर्नमेंट जो है वो सस्पेंड कर सकती है। कौन तरीके का कंटेंट अलाउ नहीं है।
कोई भी ऐसा कंटेंट जो हमारे दो कंट्री के बीच में जो स्टेट्स हैं या फिर जो कंट्री के बीच में जो फ्रेंडली रिलेशंस हैं, पब्लिक ऑर्डर है, डिसेंसी है, मोर्टेलिटी है, इनको क्या नहीं करे, इनको वायलेट नहीं करे। अगर ऐसा होता है तो उस कंटेंट को बैन कर दिया जाता है। यहाँ पर ये बोला गया है कि कोई और do other agency plays role, there is no direct involvement at the power to regulate consent rest only with the I&B ministry, relies on input from ministry as well as intelligence agency. मतलब बाहर से उनको जो भी इनपुट मिलता है उसी के बेसिस पर वो वर्क करती हैं। ऐसा नहीं है कि कोई स्पेशल कोई एजेंसी उन्होंने लगा रखा है और जो उनको ऐसा कुछ रिकमेंडेशन दे कि आप इसको बैन कर दीजिए, इसको ओपन कर दीजिए। जो भी उनको इनपुट मिलता है, जो भी उनको रिजल्ट मिलता है, व्यू मिलते हैं, उसी के बेसिस पर वो वर्क करते हैं। जैसे कि दिसंबर लास्ट ईयर और जनवरी इस साल में स्टार्टिंग पॉइंट में I&B ministry ने यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, इसके अलावा 60 YouTube channel, social media accounts, जो intelligence agency I&B secretary Apurva Chandra ने कहा कि जनवरी में पाकिस्तान बेस्ड चैनल जो है उनको हमने बंद करवाने की कोशिश की है क्योंकि वहाँ पर एंटी इंडिया कंटेंट जो है वो प्ले करवाया जाता है। तो यहाँ पर किस तरीके से हमारी I&B industry work करती है ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट news है यहाँ पर वर्ल्ड पेज पर, यहाँ पर रशिया और यूक्रेन का जो इशू है उसी के बारे में शो किया गया है कि इमैनुअल मैक्रोन फ्रांस के जो प्रेसिडेंट हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि रशिया और यूएस के बीच में एक तरीके से जो भी इशू हैं उनको सॉल्व किया जा सके। यहाँ पर श्रीलंका को लेकर के है, आप सभी को पता है श्रीलंका के फाइनेंस मिनिस्टर इंडिया की विजिट पर आए थे, डिस्कशन हुआ बहुत सारे पॉइंट्स के ऊपर, इंडिया ने अभी जो सपोर्ट किया उनके लेकर के डिस्कशन हुआ। इसके अलावा अगर हम बात करें तो उन पॉइंट्स के ऊपर भी डिस्कशन हुआ जैसे कि फिशिंग इशू है इंडिया और श्रीलंका के बीच में कि हमें हमारे जो भी रिसोर्सेज हैं उनको मेंटेन करना चाहिए, हमारे जो भी कन्फ्लिक्ट हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश करनी चाहिए। तो ये आज का हमारा डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, हाँ एक इंपॉर्टेंट news और है स्पोर्ट्स पेज पर, यहाँ पर जो अंडर 19 वर्ल्ड कप है उस टीम के बारे में शो कर रखा है कि उन्होंने किस तरीके से हमारे इंडिया को जो 5th addition है वो यहाँ पर अंडर 19 वर्ल्ड कप का दिलवाया है। 5th addition England को हरा करके हमने ये एडिशन जो है वो इसको जीता है। ओके, तो ये आज का हमारा indian express newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.